हेलो दोस्तों वालकुट माइचाना सिभी कॉंसर्ट दोस्तों आज की वीडियो में आपके साथ डिस्क्स करने वाला हूँ दस बाइदस के रूम बनाने में कितनी सिमेंट, सैंड, एग्रिगेट, ग्रीट और स्टील की जरूत पड़ेगी या दोस्तों दस बाइदस का रूम बनाने का खर्च कितना आता है वहीं दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्क्स करने वाला हूँ दोस्तों दस बाइदस का अगर हम रूम बना रहे हैं तो उसमें हमें सिमेंट की कितनी बैग लानी पड़ेगी या भी दोस्तों सैंड हमें कितनी क्यूबिक फिट मंगानी पड़ेगी या फिर ट्रेक्टर मंगाना पड़ेगा कॉलम के अंदर दोस्तों कितना स्टील जाएगा तो सारी कैलकुलेशन आज मैंने करके रखी है सिर्फ आपको मैं एक्सलेन करूंगा आज की वडियो में कि हर चीज की हमें कितनी रिक्वाइमेंट पड़ेगी मतलब सिमेंट कितनी लाने पड़ेगी सैन कितनी लाने पड़ेगी स्टील का कितना ओर्डर करना पड़ेगा ठीक है अगर हम दस बाइदस का रूम बना रहे हैं तो ठीक है तो उससे बला दोस्तों अगर आप मेरे चानले पर नए हो तुम्हें चैनल को सब्सक्राइब जरू करती चीगा और दोस्तों बाल नोटिफिकेशन को जरूर आन करें जिसे मेरे लेटिस विटी की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे है तो दोस्तों यह पहले हम बात करेंगे यह जो दस बाइद सकार रूम है ठीक है तो यह जो दस बाइद सब्सक्राइब का रूम है इसमें आप देख सकते कि अंदर दस बाइद सूट है पर बाहर आप देखोगे तो ग्यारा फिट छेंच हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर जो वॉल है वो भी एड हो जाएगी ठीक है वाल और विट प्लास्टर एड हो जाएगी इसलिए 6 इंच मैंने वो पढ़ा दिया है ठीक है तो यह एक्स्ट्रा एड हो जाएगा और यहां पर देखे चार कॉलम आएगे एक डोर आएगा एक विंडो आएगी जो कॉलम की साइज रहेगी और 9 इंच का कॉलम रहेगा और बीम की साइज जो रहेगी और 9 इंच बाइ आएगे तो हमें मिनीमम 4,100 नंबर सो ब्रिक्स लागेगी ठीक है 4,100 की करीब ब्रिक लगेगी ब्रिक का रेट अगर हम 5 रुपे पर स्क्वेर फीट पकड़े ठीक है अगर मार्केट में आप जाओगे तो कहीं जगा 4,5,6 रुपे तक का आपको अच्छी ब्रिक का रेट म ब्रिक करेंगे तो मुझे करीबन 20,500 रुपे की ब्रिक्स लाने पड़ेगी एक टैक्टर आप ब्रिक मंगाएंगे तो 20,000 के करीब वो आपको पड़ जाएगी ठीक 18 से 22,000 की रेंज होती है जनरली एक टैक्टर में 4,000 ब्रिक आ सकती है ठीक है तो ये दोस्तों हम मंगा सक आ खात है 20,000 के करीब हमारा ब्रिक का कोष्ट होगा अगर हम वान रूम बना रहें उसके बाद ब्रिक और वर्क करेंगे तो उसके इनदर गार ब्रिक से 10,000 की 5 verl shareholders हमारे डिक tą ask को ब्री कृद लगेगी मुझे सिमेट लगेगी त्रीक बैक सिमेट मुझे आडर करने पड़ेगी ब्रिक वर के लिए उसके बाइए उसी के अंदर दोस्तों अगर हम ब्रिक वर कर रहे हैं ठीक है तो उसमें 65 गयरेगी तो 35ूट के करीब दोस्तों हमें सन्ड लगिए 65 क्यूभीक फीट और एक क्यूभी फीट का रेट 50 रुपे चल रहा है तो उसकी इसाब से पेशत multiplied by 50 तो करीबन 3250 रुपे की मतलब दोस्टों ये करीबन एक टैक्टर के करीब ही हो गया आपको एक टैक्टर मंगाल हो गया तो आपको अच्छा रहेगा तो 3250 रुपे की क्या होगे मेरी सेंड हो जाएगी ठीक है अब ये हो गई दोस्तो हमारी बात कि हमने brick work कर लिया अब brick work कर लिया तो अब बात करेंगे RCC column की ठीक है तो RCC column जो है ठीक है हमारा जो RCC column है वो एक column में करीबन दोस्तो 6 cubic feet concrete जाता है देखें तो यह देखें 9 by 9 inch का column है और इसकी जो height है इसकी जो height है वो करीबन है दोस्तो 10 feet के करीब आप पकड़ लिजे ठीक है 9 by 9 inch का column और 10 feet के अगर height पकड़ेंगे दोस्तो एक column में 6 cubic feet concrete हमारा जा रहा है तो 4 column में करीबन 24 cubic feet concrete जाएगा उसी तरह से RCC beam की ब्यात करें तो beam की size हमारी कितनी है 9 inch by 12 inch है उसकी जो length रहेगी वो 10 feet रहेगी इंटू हिन है तो उसकी जो लंबाई है वो 10 feet रहेगी यह 10 feet रहेगी ठीक है तो 10 feet मतलब देखें beam यहाँ से यहाँ तक जाएगा तो 4 beam मेरे हो जाएगी ठीक है तो ॻादी सी सलैब की बात करें तो अगर हम դोटल करेंगे तो मतलब करें कि दोस्तो 29 क्यूबिकफीट दोस्तो हमें प्या लगेगा कंक्रीट लगेगा ठीक है 49 क्यूबिक फीट हमें कंक्रीट लगेगा और स्लैब की जो ठीकने से ठीक है जो स्लैब की जो ठीकने से मैंने 4 इंच यहाँ पर ली है जो जनरली हम सभी कंस्ट्रक्शन में ले दे नर्मन कंस्ट्रक्शन में तो उसके हिसाब से दोस्तो 49 cubic feet मेरा क्या लगेगा concrete लगेगा slab के अंदर टोटल concrete हो गया 103 cubic feet concrete लगेगा किस में RCC column beam और slab में मिलाकर टोटल 103 cubic feet concrete मुझे लगने वाला है ठीक है अगर आप RNC मंगाते हो तो सीधे आप इसको साड़े 3000 से multiply करेंगे तो आपका कोश निकल आएगा पर यहाँ पर मैं hand mix concrete यूज़ करने वाला हूँ तो मुझे 103 cubic feet के लिए करीबन 23 back cement लगेगी और back का rate 340 चल रहा है तो इसे साब से 23 multiplied by 340 7,820 की मुझे सिमेट लग जाएगी यह तीन चीज़े बनाने के लिए sand मेरी 42 cubic feet लगेगी पचास रुपे पर cubic feet का rate है तो करीबन 2100 रुपे की मुझे sand लग जाएगी aggregate तो करीबन 85 cubic feet लगेगा तो 45 रुपी का cubic feet का rate चल रहा है मार्केट में तो करीबन 2250 रुपे की क्या लग जाएगी मुझे aggregate मतलब gravel लग जाएगी तीक है अब steel bars की बात करें तो यहाँ पर हमने जो construction किया था उसमें 337 kg cubic kg जो से steel लगता है किसमें यह जो column है beam here slab मिलाकर टोज तो 300-300 kg जितना steel यूज हो जाता है तो 50 रुपे पर kg का rate पकड़े अलग लग डाएगर छोड़े एवरेज जब 50 लिरते है तो करीबन 16,850 रुपे का steel हमारा इसके अंदर लग जाएगा ठीक है टाइस वर्क हमारा होगा करीबन जो हम 20 लगाएंगे इसके अंदर वो करीबन 100 cubic feet की का टाइस वर्क होगा ठीक है अंदर देखे 10 by 10 मतलब टोटल जो टाइस लगे वो 10 by 10 मतलब 100 square feet में हमारी टाइस लगने वाली है ठीक है तो 100 square feet में हमारी अगर टाइस लगती है तो और 25 रुपे पर स्क्वेर फिट का अगर हम टाइस का रेट पकड़े तो करीबन 25 रुपे क्या हो जाएगा हमारा टाइस का कोस्टिंग आजाएगा ठीक है तो टोटल मिलाकर अगर हम यह सारे जो material है इंका कगर मैं टोटल करता ह तो मेरा material कोष्ट जो है total material कोष्ट ठीक है total मेरा material कोष्ट 16390 रुपे का material है इसमें दोस्तों थोड़े बहुत material छूट भी जाते है जो minor minor मैंने पकड़े नहीं है तो plus minus आप पकड़ सकते है तो यहाँ पे material कोष्ट जो है वो 16390 का हो गया अब यह डिपेंड करता है आपक ौता है slab का जो area है वही consider होता है 11 पर 11 मतलब यह जो बाहर का area है वही consider होगा ठीक है तो यह जो है slab का area ही count करते हैं तो यह करीबन हमारा कितना है 132 2ft यहां पे हो रहा है और 270 रुपए पर square feet अगर labor charge है contractor labor charge करता कर रहा है आपके area में ठीक है 270 रुपए पर square feet तो 132 इंदू 270 करीबन 35,640 रुपे के करीब आपका labor चार्ज हो जाएगा, मतलब हम आपकी जो labor वर्क करेंगे ठीक है, उसका ही चार्ज हो जाएगा करीबन 35,640 रुपे ठीक है, अब दोनों का हम मिला देंगे दोनों का अगर हम प्लस करेंगे तो करीबन 97,030 रुपे तो round figure आप पकड़ लीजे कि आपको 10 by 10 का जो रूम बना रहे हो ठीक है उसमें 1,00,000 रुपे की जरुत पड़े है अब इसमें additional वर्ड जो है मैंने include नहीं किया है electrical, plumbing, plaster वर्ड जो ही आप इंक्लूड नहीं है पर इसका आप 15,000,000 और पकड़ लीजे तो करीबन दोस्तो एक लाग दस हजार, 15,000 या पर वीजश हजार में ज्यादा से ज्यादा दोस्तो आपका काम हो जाएगा बड दोस्तो इसमें contractor अपना profit पकरता है मतलब 10 by 10 का अगर रूम बनाओगे तो ज़रूर आपको contractor 10 लाग बोलेगा पर आपको उसको कम कराना है एक लाग बीस में ही आपको उसको fix करना है ठीक है दोस्तों तो ये था दोस्तों 10 बाइ 10 स्क्वेर फीट में का रूम बनाने में कितनी सिमेंट सैन अगरी गेट लगती है स्टील लगता है और फाइनली उसका कोष्ट क्या रखता है वो दोस्तों मैंने आपको आज को practically calculate कर